दोस्तों, welcome to my channel health food and lifestyle. आज हम स्ट्रीट स्टाइल चाउमीन या noodles बनाना सीखेंगे और ये हमारी सामग्री है, आप देख सकते हैं। और सबसे पहले हम गैस ऑन कर देंगे। दोस्तों, हमने गैस ऑन कर दी है। अब इसमें हम आधी चम्मच तेल डाल लेंगे और फिर उसके बाद हम इसमें इतने noodles ऐड करेंगे। ये एक इंसान के लिए काफ़ी हैं ये noodles. और इसको हम 5 मिनट के लिए बॉईल करेंगे। और अब हम इसमें इसके बाद इतना आधी चम्मच नमक ऐड कर देंगे ताकि बनते समय ही noodles इसको अब्जॉर्ब कर लें। चलिए दोस्तों, जब तक हमारे noodles उधर बॉईल हो रहे हैं तब तक हम अपनी सब्जियां तैयार कर लेंगे। इसमें 1 स्पून ऑयल डालेंगे। फ्रेंड्स देखिए, अब थोड़ा सा हमने 1 मिनट के लिए इसको रख दिया। अब इसमें हम Onion ऐड करेंगे और Onion को लाइट ब्राउन यानी हल्का भूरे कलर तक होने तक के लिए फ्राई करेंगे इसमें। दोस्तों, अब हम इसमें बाकी की सामग्री ऐड करेंगे। ये हमने एक मिर्ची काटी थी, ये हम ऐड कर देंगे। फिर अब हम इसमें ये गाजर ऐड कर देंगे, ये एक गाजर है। इसमें ये Cabbage ऐड कर देंगे और फिर हम ये Shimla mirch यानी Capsicum भी ऐड कर देंगे और इसको 5 मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें आधी स्पून नमक डाल देंगे और देखिए हम इसको थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। अब हम साइमल्टेनियसली अपने noodles पे भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए हमारे noodles प्रॉपरली हो चुके हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे। अब हम इसको ठंडे पानी में स्ट्रेन करके निकाल लेंगे। दोस्तों देखिए, ये noodles मसाला है, इसको आप इस समय ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास है तो आप ऐड कर लीजिए, नहीं है तो वो भी ठीक है। और फिर हमने हाफ स्पून noodles मसाला ऐड किया था। अब हम लगभग हाफ स्पून Kali mirch भी ऐड कर देंगे इसी में। ये देखिए, हमने अपने noodles निकाल लिए थे पानी में से और उसके ऊपर हमने ठंडा पानी डाल दिया था और हमने क्योंकि ऑयल ऐड किया था इसलिए noodles बिल्कुल भी स्टिक नहीं कर रहे हैं। अब हम अपने noodles कढ़ाई में ऐड कर देंगे। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। दोस्तों देखिए, हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब एक टिप है कि इसको इस तरह बीच में से थोड़ी सी स्पेस बनाइए और उसके बाद हम इसमें लगभग आधे से 1 स्पून का विनेगर ऐड करेंगे। फिर हम इसमें 1 चम्मच चिली सॉस ऐड करेंगे और एक चम्मच टमाटो Ketchup ऐड करेंगे या स्वीट सॉस। अब इसको हमें मिक्स कर देना है और ये बहुत ही आसानी से मिक्स हो जाएगा क्योंकि हमने मिडिल में ऐड किया था। दोस्तों देखिए, हमने इसे मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद हमने इसे अराउंड 5 मिनट्स के लिए गैस पे रख के फ्राई किया है। अब इस टाइम पे अगर आपको सोया सॉस पसंद है तो आप ऐड कर सकते हैं, मैं प्रेफर नहीं करती हूँ क्योंकि चाउमीन का कलर डार्क हो जाता है। अब हम इसे सर्व कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे सर्व कर लिया है और ये हमारे स्ट्रीट स्टाइल चाउमीन तैयार हो गई है और it's ready to eat. Comment section में ज़रूर बताइए कि आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you दोस्तों।